तो दोस्तों कैसे हो आप सभी जने अच्छे होंगे और आपके बर्ड भी अच्छे होंगे। मैं भगवान से यही दुआ करता हूं कि आपके बर्ड अच्छे से रहे। और गाइज़ यार आज का टॉपिक बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है, क्योंकि गाइज़ यार एक भाई ने कमेंट करके पूछा है, कहते कि भैया हम बर्ड्स को कौन सी सीड दें जो कि हमारे पैरेट हैं वो जल्दी से जल्दी breed करें, और ऐसी गर्म सीड्स बताएँ जिससे क्या है कि हमारे पैरेट खाए तो यार बहुत जल्दी breed करे। तो गाइज़ यार टाइटल और थंबनेल देख के आपको पता लग ही गया है और मैंने भी आपको बता ही दिया है। अब गाइज़ यार टॉपिक पर आते हैं। और गाइज़ आप अगर ब्रीडिंग बॉक्स लेना चाहते हैं तो आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। आपको जो कि बहुत ही कम प्राइस के अंदर ब्रीडिंग बॉक्स मिल जाएंगे। Budgies bird, love bird, cockatiel, पहाड़ी parrot, रिंग नेक और मकाऊ, सनकोनियर सबके आपको जो कि हमारे पास ब्रीडिंग बॉक्स मिल जाएंगे, तो आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। तो गाइज़ यार अब हम टॉपिक पर आते हैं, कहते हैं कि यार हम बर्ड्स को कौन सी सीड दें। तो गाइज़ आपने अगर रिंग नेक या पहाड़ी parrot जो कि पाल रखे हैं तो उनको आपको जो कि breed लेनी है, तो उनको आप जो सीड है वो कौन सी दें आपको मैं बता दूं, क्योंकि गाइस दिन में आप तीन बार सीड है जो कि अलग-अलग तरीके से देंगे, जिससे क्या होगा कि आपका बर्ड है जो कि बहुत ही ज़्यादा गर्म सीड लेगा, तो जिससे क्या है कि वो breed पर भी बहुत जल्दी आएगा। तो दोस्तों अब आपको करना क्या है, पहले तो जो कि सनफ्लावर के जो बीज आते हैं वो आपको ले लेने हैं और आप अपने बर्ड्स को प्रोवाइड कराएं, कटोरी के अंदर भर दें सनफ्लावर के सीड, क्योंकि गाइज़ वो बहुत ही ज़्यादा शौक से खाते हैं। फिर आपको क्या करना है गाइज़, जो मतीरे के बीज आते हैं मार्केट के अंदर आपको आराम से मिल जाएंगे, मतीरे के बीज लेकर आ जाएँ और मतीरे के बीज भी आप अपने बर्ड्स को दें, parrot को दें, ये भी बहुत ही ज़्यादा शौक से खाते हैं। मैं अभी आपको बीजों की बात कर रहा हूँ, इसके सिवा आपको कुछ भी नहीं देना है। और फिर उसके बाद में आप जो कि हरी सब्जियां और ये भी दे सकते हैं, वो आपको अगली वीडियोस में बताऊंगा सॉफ्ट फूड के अंदर आपको क्या देना है। तो गाइज़ आप जो कि मतीरे के बीज भी दें जो कि बहुत ही ज़्यादा शौक से खाते हैं। और अब आपको मैं बता दूं जो कि आपके घर पे तिल होंगे, जो कि तिल बहुत ही आसान तरीके से आपको मिल जाएंगे, काले तिल और सफ़ेद तिल जो कि आप मिक्स करके एक कटोरी भरकर दे दें, और वो parrot है जो कि तिल को भी बहुत ज़्यादा शौक से खाते हैं। और गाइज़ अब आपको मैं बताता हूँ जो कि एक और सीड है। तो गाइज़ यार अब आपको जो कि काचर के जो बीज आपने देखे होंगे मार्केट के अंदर, जो काचर के बीज भी मिल जाएंगे, काचर के बीज भी आप खिला सकते हैं अपने parrot को, ये भी बहुत ही ज़्यादा शौक से खाते हैं। और फिर आपको जो कि कद्दू होते हैं, कद्दू के भी आपको बीज मिल जाएंगे मार्केट के अंदर, वो भी आप जो कि अपने बर्ड्स को ज़रूर प्रोवाइड कराएं। कद्दू के बीज बहुत ही ज़्यादा शौक से खाते हैं। ये बीज है जो कि आप देंगे तो अपने जो बर्ड है आपके वो बहुत ही अच्छी breed भी करेंगे। और गाइज यार ये बीज खाना सबसे ज़्यादा पसंद करते हैं। और उसके बाद में गाइज जैसे ही गर्मियाँ आ गई है तो आप निमोली भी तोड़कर आप parrot को प्रोवाइड करवाएं, ये जो कि सबसे ज़्यादा बेस्ट सीड है, क्योंकि parrot है जब बाहर रहता है तो ये चीज़ें खाता है, और ये जो कि यार आप खिलाएंगे तो आपके बर्ड्स की जो पंख है वो भी बहुत ही ज़्यादा अच्छे रहेंगे और बहुत ही ज़्यादा शाइनिंग मारेंगे पंख। और आपको आगे आने वाली वीडियोज़ में मैं बताऊँगा कि सॉफ्ट फूड में क्या देना है, जिससे क्या है कि आपका बर्ड है जो कि एक्टिव भी रहेगा और मतलब कि अंडे बच्चे भी देगा तो बच्चों को भी अच्छे से पालेगा। तो गाइज़ आपको ये जानकारी कैसी लगी? अगर अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना और आप अपने parrot का अच्छे से ध्यान रखें। मिलता हूँ बहुत जल्दी एक नई वीडियो के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम।